हेलो फ्रेंड्स वेल्कम टो मैं इस्टडी फीड चैनल दोस्तों मैं फीजिकल एजुकेशन की चेप्टर वाज इंपोर्टन एमसी क्यूज का सिरीज चला रही हूं प्रैक्टिस करा रही हूं जिसमें से यह स्पोर्स मेडिसिन यानि खेल चिकिस्ति सास्तर का पार्ट टू ह lebags में दूस्तों यह दिसी के इस किसी क्यार्टिशं का स्बसके कर ना चाहते हैं तो मेरे चैनल पर सभी बीडिए कह अardin दोस्तों वığımız दोस्तों ö cui दोस्तों मेरे चैनल इसरे चनल किन पर देविए डिए 예關ि मए ठाटनों की तोा से प्रश्णों कि तरफ electrocution है कि खेल चीकिस्सा विज्ञान की उत्त्त्ती हूई कि दूस्तों अथ खेड़ से डिलेति जितने भी चीजें हैं उस सभी यूनान से ही उपत्त्ती हूई है sure तो खेल चिकीसा विज्ञान की पत्ती हुई कहां पी हुई दोस्तो युनान मीं जैसा कि दोस्तो खेल चिकीसा सास्त्र जो कि चिकीसा सा सास्तर के जनक हैं आपके हीपोक्रेतर श नेक्स कोश्चन है दोस्तों खेल कूद एवं साररिक सिच्छा में चिकिस्चा पिज्ञान की सिधान्तों का प्रियोग करने का स्रे किसको जाता है तो इस्रे जाता है हिपोक्रेटस को किसको जाता है हिपोक्रेटस को जाता है ठीक है नेक्स कोश्चन है कि खेल कुद एवं साररिक सिच्छा में खेल चिकिस्चा का कारे होता है खेलों शेपूरू प्रसिचर के समय प्रतियोगिताओं के समय इन सभी में तो दोस्तों खेल के पूरू भी होता है कि किसी को इंजरी है कि नहीं है कैसा है निरोग है कि कैसा है सब्सक्राइब होता है एन प्रतिवुइताओं के समय भी वह था है इन सभी में आफसा नंबर डी नेक्स कोशन है कि खेल चिकिस्सा संबंध है खिलारियों के बचाओं में स्वास्त की देख भॉल में A and B दोनों तो यहां पि A and B दोनों सई होगा नेश्ट कोश्चन है खेल ची किस्सा दल में सामिल होते हैं समाने ची किस्सक, कायक ची किस्सक, सैले ची किस्सक, ए सभी तो ए सभी सामिल होते हैं खेल ची किस्सा में नेक्ष्ट है खेल चिकिस्था परिचित होता है समाने चिकिस्था के सिधानतों से अहार योंकार चिकिस्था के सिधानतों से खेल स्वास्थ विज्ञान के सिधानतों से इन सभी से तो ये खेल चिकिस्था इन सभी से परिचित होता है नेक्ट कोश्चन है खेल चिकिस्सा कांग्रेश का गठन कहां किया गया तो दोस्तों खेल चिकिस्सा कांग्रेश का गठन किया गया सेंट मूरित सुर्जर लैन में नेक्ट कोश्चन है दोस्तों उस प्रसिछड का बैग्यानिक नाम क्या है जिसमें अभ्यास भिन भिन अवधी भिन भिन तिवर्टा के अधार पर किया जाता है तो उस प्रसिचर का नाम है पिरामिट ट्रेनिंग पिरामिट ट्रेनिंग में अभ्यास भिन भिन अवधी और भिन भिन तिवर्टा के अधार पर किया जाता है नेक्स कोश्चन है उस प्रसिच्छड को क्या कहते हैं जिसमें उच्चितिवर्टा के बराबर या प्रतियोगिता के इस्तर के बराबर स्ट्रेस दिया जाता है तो उसको क्या कहते हैं टेंपोलफ ट्रेनिंग कहते हैं क्या कहते हैं टेंपोलफ ट्रेनिंग नेक्ट कोश्चन है पिरामिट ट्रेनिंग को सुरू करने का असरे किस डेस के लंबी दूरी के धाव को ने प्राप्त किया तो दोस्तो पिरामिट ट्रेनिंग को सुरू करने का असरे रस्या रूस के डेस के लंबी दूरी के धाव को ने प्राप्त किया नेक्ट कोश्चन है कांटिनिवस रिले ट्रेनिंग तकनीक को दुसरी किस नाम से जाना जाता है तो दोस्तों कांटिनिवस रिले ट्रेनिंग तकनीक को पैरालख ट्रेनिंग के नाम से जाना जाता है नेक्ट है उस प्रसिच्चर को क्या कहते हैं जिसमें अधिक्तम ताप पर ट्रेनिंग दी जाती है तो उसको हीट ट्रेनिंग बोला जाता है नेश्ट है एक धावक द्वारा मांस्पेशी पीडा मांस्पेशी सुजन तथा मांस्पेशी संकुचन के दरान स्ट्रेच होने की इस्थिती को क्या कहते हैं तो दोस्तो इस इस्थिती को कहते हैं मसल सोरनेश क्या कहते हैं मसल सोरनेश दोस्तो यहाँ पर आपको ध्यान रखना है कि जहाँ भी मांस्पेशी पीडा हो दर्द सहित कारे की बात हो वहाँ पे मसल सोरनेश होगा क्या होगा? मसल सोरनेश होगा यानि कि जब कोई खिलाड़ी मुस्किल भरा दर्द सहित कारे करता है तो उसे मसल सोरनेश के नाम से जाना जाता है और इसमें पेशी तंतु में सूजन आ जाती है इसका कारण क्या होता है दोस्तों यह सरीरी पानी की कमी या विद्यूती अभगटकों के असंतुरन से होता है इसे मसल्स क्रेंप भी कभी कभी बोला जाता है या चोट ग्रसित पेसी में अचानक से तिखा दर्द होता है ठीक है तो मांस्पेसी पीडा सब्दा आए या सीमा से भी अधिक तनाव आ जाए तो तनाव आ जाए या खिच जाए तो उसे हम क्या कहेंगे यहाँ पर दोस्तों आपको समझना है यदि यहाँ पर बोलता कि मानस्पेशी में एक अधिकतम सीमा से अधिक तनाव आ जाए या खिचाव आ जाए तो क्या करते है वो इस्ट्रेइन हो जाता लेकिन यह क्या हो बल पुरुवक बात कह रहा है उस बात को क्या कर रहा है बल पुरुवक बोल रहा है यानि कि मानस्पेशी में एक अधिक्तम सीमा से भी अधिक, सीमा से भी अधिक, तनाव आ जाए या खिच जाए, तो उसे हम कहते हैं मसल्स पूल, क्या बोलते हैं, मसल्स पूल, तो जहां बल पुर्वग मानस्पेशी के खिच जाने की बात हो, मानस्पेशी एटेंडर की जाने की बात हो वहां मसल्स पूल होगा बल पुरूर तो सब्दों पर आपको ध्यान देना होगा निश कुर्ष्चन है कोहनी की हड़ी से जुड़ी मांस्पेसियों में अत्यधिक स्ट्रेच आजाए यानि और यूज के कारण यानि बार बार परियोग के कारण तो इस चोट को क्या कहते हैं तो दोस्तों इस चोट को हम टेनिस एल्बू बोलते हैं क्या बोलते हैं टेनिस एल्बू टेनिस एल्बू जो होता है दोस्तों कोहनी के पास इस पेसी और टेंडन क के बार-बार प्रियोग्श्य होता है जैसे कि क्या कारण होसकते हैं जैसे कि हमारे कोहनी के पास की जो टेंडर होती है उसका नाम है इपी कोANK Always प्बाँ के अच्छनक से खीच जाने के कारण होता है और रैकेट वाली खेलों में गलब तरीके से ग्रीब सिका होता है ठीक है गलब तरीके से हीट के कारव होता है या अधिक भारी रैकेट का प्रियोग कर रहे हैं तब होता है और या ओवर साइज ग्रीब कर रहे हैं या बहुत बड़ा साइज है भारी बाल का प्रियोग कर रहे हैं रैकेट के त किसी सारी क्रिया को करते समय मांस पेसियों में क्रैंप आजाए तो उसके क्यारण क्या होते हैं तो दोस्तों यहां पर दिया है कि अतधिक गर्म वातावरर में अभ्यास करने के कारण ग्लाइकोल लाइटिक की कमी हो जाती है तथा रक्त का संचारण संकुचित मांस पेसियों तक प्रयाप्त नव पहुचना एंड मिनरस जैसे पोटैसियम तथा मैंगनिसियम की मांस पेसियों में कमी आ जाना एंड वी दूनों तो दूस्तों यहाँ पे एंड वी दून सही होगा जेसा कि दूझे जो एंठन होता है क्राइट होता है Ng walk इसके करण है आते ती गर्म नुम आता और। पेसी में ग्लाइकुलाइटी की कम्ली के कारण। एमक्रोटियम, मैंग्निसियम की मांस्पेस्वे में कम्ली के कारण। नेश्य दोस्तों सररिक अभ्यास करते समय अच्छानक पेट के उपरी भाग में दर्द होना या पेट की मांस्पेशियों में क्रेंप आ जाना क्या कहलाता है तो दोस्तों यह आपका कहलाता है स्टीच क्या बोलता है स्टीच जिसे की यह दोर्ते समय और यह कोई कार करते समय अच्छानक स्टीक अदर्द होता है पेट के निचले भाग में इस स्टीच कहते है तो नेस्ट कोश्चन है दोस्तों कि बार बार अभ्यास के कार्ण ओर यूज यानिकि बार-बार यूज होना बार-बार यूज के कारव या बार-बार अभ्यास के कारव टेंडन के तंतू में सूजन शक्त और छोटा हो जाना क्या कहलाता है तो दोस्तों जब टेंडन की बात आए बार-बार यूज होने का तो सूजन शक्त छोटा हो जाना तो वहां पर होगा टेंडन नायटीस क्या हो जोड के तरल पदार्थ वाले छेत्र की मांस्पेशी में सुजनवदर्द से समंधित चोट को क्या कहते हैं दोस्तों हमारे जोडों पे कौन सा तरल पदार्थ होता है साइनुवियल फ्ल्यूड यानि द्रव होता है जो हमारे हडियों को लुब्रिकेट प्रदान करके रखता तो वहां पे जब सुजनवदर्द हो जाता है चोट के करा तो उसको हम साइनुवाइटिस कहते हैं क्या कहते हैं साइनुवाइटिस नेस्ट कोश्चन है दोस्तों खेलों में टेंडर नायटिस नामक चोट सबसे अधिक किस टेंडर में लगती है तो दोस्तों यह सबसे पास लिगान्यंट के अपनी एक अधिक्ध म सीमा से अधिक खिच जाने को क्या कहते हैं तो जैसरे कई वीडियों बता चुकी हूं कि इसक Bul कहते हैं इस्प्रेंड लिगामेंट में की चोट को इस्प्रेंड मांस्प्रेशी टेंडरेंड की चोट को इस्प्रेंड बोलते हैं ठीक है तो इसको कहने का मैं दो बिदी बताया थे जैसे इस्प्रेंड को इस्प्रेंड नबर का इस्प्रेंड लिए यानि कि इस्प्रेंड लिगामेंट की चूर इस्प्रेंडी और इस्ट्रेंड को इस्ट्रेंड नबर के इस्ट्रेंडम बोलिए यानि कि इस्ट्रेंड मांस्पेसी टेंडन की चूर ठीक तो यहां पर लिगामेंड के अपनी एक सीमा से अधिक खिजाने को हम क्या कहते हैं इस्प्रेंड बोलते हैं नेश्टा मांस्पेसी वर टेंडन के अधिकतम सीमा से अधिक सी जाने को क्या कहते हैं जैसा कि आप उतर दे लिए होंगे दूस्तों इसको इस्ट्रेंड बोला जाता है नेश्ट कुस्चन है चौथा लंबर वर्टिब्रा की पांचवे लंबर वर्टिब्रा लंबर मतला कमर की भाग को लंबर बोला जाता है वर्टिब्रा मतला रिड की हर्डी ठीक है तो चौथा लंबर वर्टिब्रा की पांचवे लंबर वर्टिब्रा पर या पांचवे क्제क्राइब जाता है कि भिवारी जोड़ार प्राहार सेrators और तोचा के बीच रख्त का इकठा हो जाना का कहलता है दोस्तों हेमाटूमा कहलता है यही पर आपका जोड़ा प्रहार से रख्त जम जाने की बात कहेगा या बार-बार यूज होने की बात कहेगा तो वहाँ पर आपका हो जाएगा कांट यूजन लेकिन जब तोचा की बीच रखते कठा होने की बात करेगा जोड़ा प्रहार से आपका वहाँ पे हेमाटोमा होगा नेश्ट दोस्तों जब जोड के पास टेंडन और साइनोवियल छेतर में सूजन आ जाए तो उसे हम क्या करते हैं टेंडन और साइनोवियल दोनों का सब्द का प्रयोग किया है तो वहाँ पे हो जाएगा टेनोसाइनोवाइटिस क्या हो जाएगा टेनोसाइनोवाइटिस नेश्ट है गर्दन की मेरु रज्जू में डिस्क के खिसकने या अथवा दर्द होने की चोट को क्या कहते हैं दोस्तों इसको कहते हैं सर्वाइकल इस्पॉंडी लाइसिस क्या बोलते हैं सर्वाइकल इस्पॉंडी लाइसिस नेस्ट कोश्चन है दोस्तों कमर के दर्द को किस नाम से जाना जाता है तो इसको बैक एक के नाम से भी जाना जाता है नेस्ट कोश्चन है किसी खिलाडी के क्वार्डी सेफ्स मान स्पेसी में कांट यूजन हो जाए तो उसे बग्यानिक तोर पर किस नाम से जाना जाता है तो दोस्तों क्वार्डी सेफ्स मान स्पेसी जो हमारे हीप को मोडने और घुटने के परसार में काम करती है तो यहां पर अगर कोई चोट आ जाये तो उसे हम कहते हैं चार्ली हास। क्या कहते हैं चार्ली हास। यहां पर कांटी यूजर हो जाये यानिकी रख्त जम जाए जो अधाय प्रहार से। उसको हम चार्ली हास बोलते हैं। है जब गोटनी का फ्लैक्सान मुमेंट अरुध हो जाय घमँ तो इस don tavat को छ요 सैंगे किया कहेंगे माय exactamente की जो आख मुदत की नेंठ दोस्तो मेटा असल में स्ट्रेक्श अगर मेटा असल में स्ट्रेस फैक्चर होनी को क्या कहते हैं मार्स वैक्τεर यानि हमारे टकने में मेटार्शल हर्ट वहां पर्युग होने से ऐसा होता है even फ्रेक्चर अ कि कि यहां पे हो जाता है मेटार्श using Roya को कहते हैं इसका नाम मार्श वील्ड क्यों पढ़ा दोस्तों कि कि 1914 के प्रथम बिस्यूद में अधिकतर देशों के सैंजिकों के पंजों में यह फैक्चर हो गया यानि पाया गया जिसके का इसका नाम मार्श फैक्चर पड़ा नेशन दोस्तों वह ओर यूज इंजरी जसमें पेर के नीचे के तलवे की मानस्पेसि में सूजन आ जाए तो उसे हम क्या कहते हैं तो उसे दोस्तों हम प्लांटर फसाइटीस बोलते हैं क्या बोलते हैं प्लांटर फसाइटिस नेश्ट दोस्तों वहां ओवर्यूज इंजरी वहां ओवर्यूज इंजरी जिसमें टीबिया हर्टी से जूड़ी हुई मांस्पेशियों में दर्द वह सूजन रहे उस चोड को हम क्या कहते हैं तो उसको हम कहते हैं एंटिरियर लेक बेन क्या बोलते हैं एंटिरियर लेक बेन क्या होता है दोस्तों जैसे कि कोई आप नए खिल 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 रहे हैं उस 있어서 नहीं है === क्टेशनिंग नरुने के काऱन या मायदान की सत्व कठोड़ है प्रसिचर की तिवृता है उस्का को जहल नहीं पा रहा है अधीक होने के कारज तो इस चोट को हम कहते हैं इस चुट से पैरों की टीबिया हर्डी के पास जो टिबियोलीस में दर्द का अभास होता धां था एंटेर या पोस्टेर ये टिबिया में सूजन आ जाता है ठीक है इसको हम सीन पेन, सीन इस्प्लिंट भी बुलते हैं नेश्ट है दोस्तों एंटेर लेक पेन को और किस नाम से जाना जाता है तो एंटेर लेक पेन को सीन पेन के नाम से भी जाना जाता है और एक नाम है इसका सीन इस्प्लिंट ठीक है नेश्ट है दोस्तों किस कनेडियन को खेल चिकिस्सा का पिता कहा जाता है बेरी इंपोर्टेन कोस्चन है डाक्टर जेसी करनेडी को खेल चिकिस्सा का पिता कहा जाता है दोस्तों अगर आपसे चिकिस्सा सास्तर का पिता चिकिस्सा का पिता बोलेगा तो हीपेक्रिटस है और खेल ची किसा सांसी के पिता पुछेगा तो डक्टर जेसी करनेडी है ठीक है नेश्टा दोस्तो अंतराश्टी इस्तर पर खेल ची किसा की मुख्य संस्था कौन सी है दोस्तो अंतराश्टी इस्तर पर जो खेल ची किसा का मुख्य संस्था वह है फेड तो खेल चिकिस्ता की अंतरास्टी Academy कहां इसी थे ठीक है अंतरास्टी Academy कहां इसी थे थे अमेरिका में現在 दोस्तों इन्टेशन Universumac कि क्षेजल को बढ़ावा देना कि खिलारियों को इसके लाव पहुचाना यहाँ पर न वी दोनों होगा नेर्स स्याएंट दोस्तों के Big सा सकर महत्व है प्रतिभा पर्टिभास एक पर्टिवारियों की पष्चान काना एक-दम 100% . क्योंकि दोस्तों हमbrig न je करनेंगे कि खिलारी खिलने लायक है या इसको इंजरी है या फिटनिस लिबल इसका सही है कि नहीं अकार चमता के अधार पर खाद योजना बनाना यानि कि जैसा जो स्वस्त रहेगा अस्वस्त रहेगा उसके अंसार उसका डाइट प्लान बनाए जाएगा एन वांचिस अधुल द्वारा ड्रक्स परियोग करने के कारडं कि या यश्यंध संमान एकदर रायट इस परधाह में उत्तम प्रधावन विजय प्रारब्त चले रादाशन यह भी सई है अपसम अंबर डी यहां पर उतु शभी सभी होगा ने 250 कि दूस्तों मादक पदारत का खिलाड़ी के लिए क्या उपयोग प्रुहावित करता है तो वह हमारे सारी रिक उतेज़ना को बढ़ा देता है यहां आपसा नंबर सी करेक्ट है ए एन बी दूनों नेश्ण दूस्तों ब्यक्ति पर मादक पदारतों का हानिकारक प्रुहाव ह क्या है सव्ववेगों परनियंत्र का अभाव ठीक है जब हम मादक पतातों कावपयोग करते हैं तो हम अपने समयगों परनियंत्र को बढ़ते हैं बिचैनी अन्वह होता है महिलाओं में पूरु स्तत्व के गुड़ विक्सित हो जाते हैं यहां पर उपरुत सभी सही होग इस प्रकार आपके डेली बेसेश पे प्रैक्टिस कराते कराया जाएगा जिसको आप डेली बेसेश पे बने रहे हैं तो दोस्तों आई होक की वीडियो आपको अच्छा लगा होगा यह वीडियो आपको कैसा लगा मुझे कमेंट में जरू बताएए जो भी डाउट है टॉपिक के साथ तब तक के लिए जय है